नमस्कार दोस्तों, मैं Lakshay HSSC math with Mukesh YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। इस चैनल पर हमने biology क्लास स्टार्ट कर रखी है साइंस के अंदर। इससे पीछे वाली क्लास में हमने ब्लड को डिस्कस किया था और आज हम पढ़ने वाले हैं नर्वस सिस्टम। और नर्वस सिस्टम के अंदर जो हमारा मेन पार्ट रहेगा वो हमारा रहेगा bRAIN. bRAIN को डिस्कस करेंगे क्योंकि bRAIN क्या होता है, bRAIN हमारा पूरी बॉडी का कंट्रोल सिस्टम होता है। क्योंकि हम जो भी करते हैं, कुछ भी हरकत सोचते समझते देखते हैं, वह सब कौन कंट्रोल करता है, वो bRAIN के द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है। क्योंकि हमारी बॉडी का कंट्रोल सिस्टम bRAIN को बोला जाता है, या कहें तो हम हमारी बॉडी का सीपीयू कहें तो वो क्या होगा, हमारा bRAIN होगा, मस्तिष्क होगा, दिमाग होगा। क्योंकि जब भी आपकी कोई भी इच्छा, आप भी कुछ भी हरकत करेंगे, चलेंगे फिरेंगे, देखेंगे या कुछ भी महसूस करेंगे, वो किसके द्वारा होगा, सब कुछ bRAIN के द्वारा होगा। क्योंकि आपकी बॉडी को जो कंट्रोल करता है वो कौन करता है, वो bRAIN ही करता है। उसको हम डिटेल से आज डिस्कस करेंगे कि बॉडी के अंदर जो भी बैलेंसिंग सिस्टम होता है वो bRAIN कैसे करता है और bRAIN के अंदर कितने पार्ट्स होते हैं, उन पार्ट्स के अंदर क्या क्या, कौन कौन से पार्ट का क्या क्या काम होता है। जैसे कि किसी पार्ट्स का काम बॉडी को बैलेंस करना होता है, किसी पार्ट्स का काम जैसे कि हमारे लॉजिकल जो तर्क शक्ति होती है वो करता है, उसका काम होता है, सोचने का अलग काम होता है, सूंघने का बॉडी के bRAIN के अंदर अलग पार्ट का काम होता है। उसको हम कंटिन्यू करेंगे कि कौन से पार्ट का क्या क्या काम होता है। चलो डिस्कस करते हैं हम bRAIN को। सबसे पहले bRAIN नर्वस सिस्टम के अंदर आता है। क्या है? Nervous system. नर्वस सिस्टम का मतलब होता है तंत्रिका तंत्र। क्या? तंत्रिका तंत्र। और तंत्रिका तंत्र के अंदर सीएनएस होता है, CNS, central nervous system. Central nervous system के अंदर हम एक तो होगा bRAIN यानी कि हमारा मस्तिष्क, और दूसरा होगा हमारा स्पाइनल कॉर्ड। क्या होगा? Spinal cord. इन दोनों को हम डिस्कस करेंगे। bRAIN का मस्तिष्क, हिंदी में मस्तिष्क, और स्पाइनल कॉर्ड को हम हिंदी में कहेंगे मेरु रज्जु। क्या कहेंगे? मेरु रज्जु। सबसे पहले हम bRAIN को डिस्कस करते हैं कि bRAIN के अंदर क्या होता है। bRAIN क्या होता है? bRAIN मस्तिष्क होता है। और मैंने अभी बताया कि हम पूरी बॉडी का जो कंट्रोल होता है वो किसके हाथ में होता है? वो bRAIN के हाथ में होता है। अगर हम इसको दूसरा नाम लें इस टॉपिक को, तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। क्या? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पढ़ेंगे। यानी कि कंट्रोल का मतलब होता है नियंत्रण एवं समन्वय स्थापित करना यानी कि तालमेल स्थापित करना। कंट्रोल का काम होता है, कंट्रोल कौन करेगा? अभी मैंने बताया कि ब्रेन करेगा, मस्तिष्क करेगा। लेकिन बॉडी के अंदर हमारे ऑर्गन्स का जो कोऑर्डिनेशन बना के रखता है, समन्वय स्थापित कौन करता है? जैसे कि हम वॉक कर रहे हैं, वॉक के साथ अब एक पैर आगे बढ़ाया तो दूसरा पैर, उसके बाद दूसरा पैर बढ़ाएंगे, ये एक दूसरे पैर के साथ है जो कोऑर्डिनेशन यानी कि समन्वय स्थापित कौन कर रहा है, ये करते हैं जैसे कि endocrine system. Endocrine system, endocrine system के अंदर क्या आएगा? जैसे कि हमारी ग्रंथियां, ग्रंथि, ग्लैंड्स, ये क्या काम करते हैं? हमारी बॉडी के अंदर समन्वय स्थापित करते हैं यानी कोऑर्डिनेशन बना के रखते हैं। लेकिन कंट्रोल कौन करेगा हमारी बॉडी को, पूरी बॉडी को? वो करेगा ब्रेन। ब्रेन कर, कंट्रोल करके रखता है पूरी बॉडी के अंदर। और समन्वय स्थापित कौन करेगा? वो हमारे हार्मोन्स करते हैं, ग्लैंड्स करते हैं, एंडोक्राइन सिस्टम करता है। ठीक है सर, ये तो हो गया। लेकिन इसके बाद हम ब्रेन को पढ़ेंगे अभी, और उसके बाद हम पढ़ेंगे स्पाइनल कॉर्ड को। ब्रेन यानी कि मस्तिष्क, इसका वेट कितना होना होता है बॉडी के अंदर? वेट होता है इसका 1300 से 1400 ग्राम। क्या? 1300 से लेके 1400 ग्राम हमारा ब्रेन का वेट होता है। अगर पाउंड में पूछ लिया जाए तो 3 पाउंड, पाउंड में पूछ लिया जाए तो 3 पाउंड हमारे ब्रेन का वेट होता है। और ग्राम के अंदर 1300 से लेकर 1400 ग्राम हमारा ब्रेन का वेट होता है। इसके बाद ब्रेन, अब किसी का ये बोल देते हैं किसी का दिमाग बहुत ही स्लो चलता है और किसी का बहुत ही फास्ट चलता है, तो वो किस वजह से चलता है? हमारे दिमाग के अंदर अगर नॉर्मली भाषा में बोलें तो हमारे दिमाग के अंदर सलवटें होती हैं। कैसे सलवटें होती हैं? जैसे कि ये दिमाग है, इसके अंदर ऐसे, ऐसे इस तरह की सलवटें होती हैं। और एक अगर ऐसे ले लिया जाए, जैसे ये दिमाग है, इसके अंदर ऐसे हैं, और दूसरा ये फिगर लें, इसके अंदर बहुत ज्यादा सलवटें हैं यानी फोल्ड्स हैं ये। अब इन तीनों में से ये देखा जाए कि दिमाग सबसे तेज किसका चलेगा? इसका चलेगा, क्योंकि अन-, इसके अंदर फोल्ड्स ज्यादा है। क्या है? फोल्ड्स ज्यादा है, क्योंकि ये दिमाग का इस्तेमाल ज्यादा करता है। जो दिमाग का इस्तेमाल कम करेगा ना, उसके अंदर ये फोल्ड्स कम मिलेंगे। क्या? फोल्ड्स, फोल्ड। अब जिस दिम-, जिस दिमाग के अंदर ये ज्यादा फोल्ड्स होंगे उसका दिमाग तेज होगा। और इन फोल्ड्स को क्या कहेंगे?
गहरी और सलकाई। इनको फोल्ड को क्या बोलेंगे? जो गहराई के अंदर उसको जी से डिनोट करेंगे और जो ऊपर है उसको एस से डिनोट करेंगे। एस का मतलब होता है सलकाई और जी का मतलब होता है गहरी और सलकाई। जिसके अंदर ये गहरी और सलकाई ज्यादा होंगे उसका दिमाग तेज होगा, यानी कि फास्ट होगा, ठीक है। और जिसके अंदर ये कम होंगे उसका दिमाग कम सोचने सक, सोचने की जो क्षमता होगी वो कम होगी। क्यों होगी? क्योंकि वो अपने MIND का इस्तेमाल बहुत कम कर रहा है। क्या? वो अपने MIND का इस्तेमाल कम कर रहा है। अगर कोई अपने दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा करता है तो उसके अंदर फॉल्ट्स ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। अगर किसी का दिमाग बिल्कुल ही प्लेन है तो वो इसका मतलब अपना मंदबुद्धि है, वो उसके दिमाग का वो हिस्सा अपना इस्तेमाल ही नहीं कर रहा उस दिमाग को, ठीक है। इसके बाद ब्रेन के अंदर जैसे कि ये ब्रेन है, ये क्या हमारा ब्रेन है, और इसके बिल्कुल पीछे से ये क्या है? ये है स्पाइनल कॉर्ड, यानी मेरु रज्जु। क्या है ये? मेरु रज्जु। ये है ब्रेन और ये क्या है? ये है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरु रज्जु। अब जो ये मेरु रज्जु होती है ये हमारे बिल्कुल पीछे वाले ब्रेन से, यानी कि जो हम आगे पढ़ेंगे हाइंड ब्रेन के साथ जुड़ी होती है और बिल्कुल रीढ़ की हड्डी के अंदर होती है। ये किसके अंदर होती है? बैकबोन के अंदर, बैकबोन के अंदर होती है स्पाइनल कॉर्ड। और यहां पर कोई इंसान है, जैसे कि किसी का ये हाथ है, क्या है ये? कोई हाथ है, हाथ है। अगर किसी को यहां पे कोई पिन चुभ जाए या कुछ गर्म चीज महसूस हो, पिन चुभ जाए, तो क्या होगा कि यह एक ट्रांसमिशन करेगा ब्रेन के पास या स्पाइनल कॉर्ड के पास। जैसे कि हमारे हाथ में यहां पर पिन चुभ गई तो हम एकदम से अपना हाथ हटाएंगे और वो मैसेज कहां पे लेके जाएगा, कौन लेके जाता है? वो नर्व्स लेके जाती हैं। कौन? नर्व्स लेके जाती हैं ब्रेन तक या स्पाइनल कॉर्ड तक। इसके बाद जैसे कि यहां पे कुछ पिन चुभ गया और ब्रेन के पास पहुंच गया, लेकिन फिर ब्रेन भी कुछ नर्व्स भेजेगा कि वो वहां डेंजरस है, अपना हाथ वहां से हटा लिया जाए, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड से आएंगी या ब्रेन से आएंगे। अब जो ये नर्व्स हैं इनको क्या बोलते हैं कि जब हमारे हाथ से ब्रेन तक जो ये मैसेज पहुंचा रहा है इसको हम क्या बोलते हैं? सेंसरी सेंसरी नर्व्स। क्या बोलते हैं? Sensory nerves. और जो ब्रेन से लेकर हमारे हाथ तक जिसने मैसेज पहुंचाने का काम किया, उस नर्व्स को हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं मोटर नर्व्स, मोटर नर्व्स। जैसे कि हमें कोई गर्म चीज को छू लिया, तो जो गर्म चीज को जब हमने छुआ तो दिमाग तक कौन लेके गया? सेंसरी नर्व्स लेके गई। और जब दिमाग ने हाथ तक मैसेज किस, किस नर्व्स के द्वारा पहुंचाया? वो मोटर नर्व्स के द्वारा पहुंचाया। ठीक है, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे ब्रेन को। ये तो थी स्पाइनल कॉर्ड। और स्पाइनल कॉर्ड का क्या काम होता है? ये बिल्कुल स्पाइनल कॉर्ड को हम बाद में पढ़ेंगे। स्पाइनल कॉर्ड किसके अंदर होती है? बैकबोन के अंदर होती है। किसके अंदर? बैकबोन के अंदर होती है, बिल्कुल पतली सी, और यह है दिमाग के साथ जुड़ी होती है यहाँ पे। इसको बोलते हैं मेडुला ओब्लिगेटा। ब्रेन का पार्ट होता है, इससे ये स्पाइनल कॉर्ड अटैच होती है। ठीक है, इसके बाद इसके बाद हम ब्रेन को पढ़ेंगे। क्या है ब्रेन को? जैसे कि ये है कोई, इसके अंदर यह हमारा ब्रेन है। क्या है यह? यह ब्रेन है, यह है ब्रेन मस्तिष्क। और इस आउटर को क्या बोलते हैं हम, जो कवरिंग कर, करके रखता है हमारे ब्रेन को, सबसे आउटर पार्ट, उसको बोलते हैं क्रेनियम बॉक्स। क्या बोलते हैं? Cranium box. अब जैसे कि हमारा दिमाग है, अगर हम ऐसे हिलाएं, जैसे कि यहाँ पे गैप होते हैं कुछ, यह हमारा ब्रेन, ब्रेन है, अगर हम सिर हिलाएं तो ये ऐसे टच करके ब्रेन डैमेज भी हो सकता है। क्या हो सकता है? ब्रेन डैमेज हो सकता है। लेकिन हमारे दिमाग को ऐसे बनाया गया है क्योंकि यह पूरी बॉडी को कंट्रोल करके रखता है, तो इसका सेफ रहना भी इतना ही इंपॉर्टेंट है। तो इसके चारों ओर थ्री लेयर्स होती हैं। क्या होती हैं? थ्री लेयर्स होती हैं। और इसके अंदर फ्लूइड्स भी होता है। क्या होता है? फ्लूइड होता है। ठीक है, ऐसे तीन लेयर बनी होती है। आउटर को क्या बोलते हैं? क्रेनियम। क्रेनियम। इन तीन लेयर्स को हम डी ए पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? D A P. D का मतलब होता है ड्यूरामेट, ड्यूरामेटर। क्या होता है हिंदी में बोले तो ड्यूरामेटर। और आर ए का मतलब होता है आर्के, आर्केओइड, आर्केओइड होता है ना, एर्केनाइड, एर्केनाइड सॉरी एर्केनाइड। और पी का मतलब होता है पैरामीटर।
पैरामीटर। इसको शॉर्टकट याद रखेंगे हम। डी ए पी का मतलब होता है, डी का मतलब ड्यूरामेटर और ए का मतलब आर्केनाइड और पी का मतलब पैरामीटर। इसका, इसके पैरामीटर के अंदर होता है ये क्या होता है, ब्लड सप्लाई करता है। क्या करता है, ब्लड सप्लाई करता है। और आउटर लेयर होती है, क्या होती है, आउटर लेयर होती है। अगर हमारे सिर पर चोट लगती है, क्या हमारे सिर पर अगर चोट लगती है और ये पैरामीटर वाली, पैरामीटर वाली, पैरामीटर बोल देते हैं इसको, पैरामीटर कि अगर ये लेयर टूट जाती है तो ये ब्लड सप्लाई होता है इसमें, तो ये ब्रेक होती है तो ब्लड बाहर आने लगता है, बाहर आने लगता है ब्लड, क्योंकि इसके अंदर ब्लड सप्लाई होता है। डी ए पी, यह तीन लेयर होती है, कौन सी, ड्यूरामेटर, आर्केनॉइड और पैरा, पैरामीटर, ठीक है। ये तो होता है थ्री लेयर स्ट्रक्चर। और बाहर वाली लेयर को क्या बोलते हैं, यह एक क्रेनियम बॉक्स हो गया। क्या हो गया, क्रेनियम बॉक्स। हमारा ब्रेन कौन से बॉक्स के अंदर होता है, क्रेनियम बॉक्स के अंदर, और उसके अंदर तीन लेयर होती हैं। तीन लेयर डी ए पी के साथ हम उसको याद करेंगे, जो कि अभी बताया है डी ए पी के साथ, ठीक है। इसके बाद हमने पढ़ लिया वेट वगैरह तो पढ़ लिया, हाँ फ्लूइड के बारे में रह गया हम, C S F, C S F, और इसके अंदर C S F cerebro spinal fluid पाया जाता है। क्या फ्लूइड पाया जाता है, जो कि इन लेयर्स के बीच के अंदर होता है। क्या होता है, लेयर्स के बीच के अंदर होता है। और यह क्या करता है, पोषण देने का काम करता है, पोषण देने का काम करता है, काम करता है, और ब्रेन को डैमेज होने से भी बचाता है। जैसे कि थ्री लेयर्स तो रखती है, इसके अंदर फ्लूइड्स भी होता है, और यह तीन लेयर्स ऐसे दिमाग को, हमारे ब्रेन को थोड़ा हा उठा के रखती है। क्या उठा के रखती है। और फ्लूइड, इस फ्लूइड के होने से जो बॉडी वेट होता है वो थोड़ा कम महसूस होता है हमें। क्या होता है, हमें कम महसूस होता है, क्योंकि अप्रोक्स 1400 ग्राम लगा के चलो, यानी कि डेढ़ किलो, डेढ़ किलो का हमारा दिमाग हमें महसूस भी नहीं होता। किसके कारण, इस फ्लूइड्स के कारण नहीं होता। किसके कारण, फ्लूइड के कारण नहीं होता, ठीक है। इसके बाद हम ब्रेन को इंटरनल स्ट्रक्चर के हिसाब से पढ़ेंगे कि ब्रेन के कितने पार्ट होते हैं। क्या ब्रेन के कितने पार्ट होते हैं? ब्रेन के तीन पार्ट्स होते हैं। कितने? थ्री पार्ट्स ब्रेन, यानी कि फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। क्या है? फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। ये ब्रेन के तीन पार्ट होते हैं इंटरनली स्ट्रक्चर के हिसाब से, ठीक है। इसको हम हिंदी में, हिंदी में देख लेते हैं एक बार। अगर मस्तिष्क, क्या बोलते हैं इसको? अगर मस्तिष्क, इसको मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, और हाइंड ब्रेन को क्या बोलते हैं? पश्च मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। क्या बोलते हैं इसको? मध्य मस्तिष्क, फोर ब्रेन को अग्र मस्तिष्क और इसको बोलते हैं पश्चिम मस्तिष्क। अब फोर ब्रेन को हम पार्ट्स पढ़ेंगे। फोर ब्रेन्स के एक बार ये लिख लेते हैं, एक बार पूरा चार्ट ही बना देता हूं मैं पहले, फिर एक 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 साथ इसको हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। लिखवा साथ के साथ मैं लिखवा दूंगा, बोल कर लिखवा दूंगा। फोर ब्रेन हिंदी में तो भी लिख ही लिया होगा, लेकिन मैं सिर्फ चार्ट बनाने के लिए लिख रहा हूं। मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन। अब फोर ब्रेन के अंदर कौन कौन से पार्ट होते हैं वो लिख लेते हैं एक बार। सेरिब्रम क्या होता है? Cerebrum, cerebrum, second thalamus, third one is sorry hypo हाँ हाइपोथैलेमस, और fourth one is olfactory lobes है, ऑल्फैक्टरी लोब्स। ये तो हमारे फोर ब्रेन के पार्ट हैं। कौन कौन से? Cerebrum, thalamus, hypothalamus, olfactory lobes. अब सेरिब्रम के बारे में आपने पढ़ा होगा, यह है दिमाग का, हमारे ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट होता है। क्या? सबसे बड़ा भाग होता है। क्या होता है? हमारे दिमाग का सबसे बड़ा भाग होता है क्या? सेरिब्रम। और सेरिब्रम का काम क्या होता है? आप जो भी अब ये वीडियो देख रहे हो, सोच रहे हो, समझ रहे हो, यह सब कौन दिमाग के किस हिस्से से कर रहे हो? सेरिब्रम से कर रहे हो। क्योंकि जो भी हमारी इच्छा से होता है, यानी कि जो भी वॉलेंट्री एक्शन एक्शंस होंगे या हमारी इच्छा से होंगे, जो हम ऐसे हाथ को अगर ऊपर कर रहे हैं तो ये एक वॉलेंट्री एक्शन है। क्या है? एक वॉलेंट्री एक्शन है, यानी हमारी इच्छा अनुसार हो रहा है। जितने भी हमारे वॉलेंट्री एक्शंस होंगे वो कौन करेगा? सेरिब्रम करेगा। क्या करेगा? सेरिब्रम करेगा। हमारे ब्रेन का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है सेरिब्रम, क्योंकि ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट भाग होगा वो भी सेरिब्रम होगा। और जितने भी तर्क शक्ति, हम तर्क शक्ति यानी लॉजिकल चीजें करेंगे, जैसे कि रीजनिंग पढ़ रहे हैं हम, लॉजिकल सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, वो भी किसके द्वारा होगी? सेरिब्रम के द्वारा होगी। जैसे कि हमारा चलना, वॉक करना, पढ़ना, हम अपनी इच्छा अनुसार पढ़ते हैं, रीड करना, देखना, यह सब क्या है? वॉलेंट्री एक्शंस हैं। क्या है ये? वॉलेंट्री एक्शंस हैं। और ये किसके द्वारा होते हैं? सब ब्रेन्स के द्वारा होते हैं। किसके द्वारा? ब्रेन्स के द्वारा होते हैं। अब आप वीडियो देख रहे हो, जैसे कि आप वीडियो देख रहे हो, क्या कर रहे हो आप? वीडियो देख रहे हो और मैं जो बोल रहा हूँ उसको समझ भी रहे हो। क्या कर रहे हो आप? उसको समझ रहे हो। तो क्या यह क्या है? आपका देखना और समझना एक वॉलेंट्री एक्शन है। क्योंकि आप, आपका अगर मन किया वीडियो नहीं देखनी तो आप वीडियो छोड़ के जा सकते हो, क्योंकि आपकी आपका वॉलेंट्री एक्शन है, आपकी इच्छा अनुसार है। इसीलिए जो भी इच्छा से आप जो काम करोगे वो सेरिब्रम करेगा। और थैलेमस का क्या काम होता है? क्या काम होता है? जो बाहर से आने वाले होते हैं, सॉरी एक मिनट, इसको मैं रब कर देता हूं। जो थैलेमस का क्या काम होता है? जो बाहर से आने वाले संवेदना, यानी कि जो मैसेज हैं दिमाग, एक मिनट, बाहर से आने वाली संवेदना दिमाग में जाने वाली संवेदना क्रॉस करते हैं। इसके बाद सॉरी हम थैलेमस पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? थैलेमस पढ़ेंगे। और थैलेमस का क्या काम होता है? जैसे कि मैंने अब वो दिमाग ऐसे ब्रेन बनाया था और ये स्पाइनल कॉर्ड बताया था और यहाँ पे कुछ हाथ बनाया था। जब कोई मैसेज सेंसरी नर्व्स लेके जाएंगी और मोटर नर्व्स ऐसे लेके आएंगी दिमाग के अंदर, तो जहाँ पे ये क्रॉसिंग्स होते हैं ना, ये क्रॉसिंग जो मैसेज लेके जाना और लेके आना जहाँ पर क्रॉस होते हैं वो क्या कह कहाँ पे होती हैं? वो थैलेमस पार्ट्स के अंदर होती है। कहाँ पे होती है? थैलेमस पार्ट्स के अंदर होती हैं। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट तो ये हो गया हमारा सेरिब्रम। उसके बाद इंपॉर्टेंट होगा हमारा हाइपोथैलेमस। क्या होगा? हाइपोथैलेमस। थैलेमस समझ में आ गया, जहां पे क्रॉसिंग्स हो गए, सेंसरी और मोटर नर्व्स एक दूसरे से जो जहां पर क्रॉस करेंगी ना, वहां उस पार्ट को हम क्या कहेंगे? उस पार्ट को हम थैलेमस कहेंगे। और हाइपोथैलेमस, थैलेमस के जिन नीचे होगा पार्ट वो हाइपोथैलेमस कहलाएगा। और हाइपोथैलेमस का क्या काम होता है वो हम इसके बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम होते हैं, एक एक करके हम देखते हैं। क्या करते हैं? एक एक करके हम काउंट करते हैं। हाइपोथैलेमस का क्या काम होता है? जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, क्या होता है? पिट्यूटरी ग्लैंड यानी ग्रंथि होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड, मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। इसको जो कंट्रोल करके रखेगा, इसको कंट्रोल जो करके रखेगा वो किस, क्या, कौन रखेगा? वो हाइपोथैलेमस करके रखेगा। क्या करके? हाइपोथैलेमस उसको कंट्रोल करते करके रखेगा। और जो हमारे इमोशंस होते हैं, क्या हमारे इमोशंस होंगे, जैसे कि हमारे इमोशंस, फीलिंग्स, फीलिंग्स, बॉडी टेम्परेचर, यह सब कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस करता है। जैसे कि इमोशंस हैं, हमें रोना आ रहा है, अगर हमारी खुशी, हमें किसी चीज़ को देखकर खुशी हो रही है, फीलिंग्स है हमारी, देखते ही कुछ दुख होता है, खुश होता है, प्यार होता है, वो सब क्या फीलिंग्स है हमारी, वो किसके द्वारा होंगी? हाइपोथैलेमस के अंदर, हाइपोथैलेमस के अंदर। और हाइपोथैलेमस किसका पार्ट है? फोर ब्रेन का पार्ट। किसका पार्ट है? फोर ब्रेन का। जितनी भी हमारी फीलिंग्स होंगी, इमोशंस होंगी, लव, लव वाली, गुस्से वाली, भूख प्यास जो भी है वो क्या होगा? जैसे कि हाँ यहाँ पे हंगरी, हंगरी हमारी भूख या प्यास, यह भी कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि अब आप सोच सकते हो, रियलाइज कर सकते हो अपने साथ कि जब हमें जो भी इमोशंस आते हैं वो ब्रेन के किस पार्ट से आते हैं? हाइपोथैलेमस। अगर हमें हमारा बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है? 37 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर बाहर कितनी भी ठंड हो या कितनी भी गर्मी हो तो बॉडी के जो अंदर हमारा टेम्परेचर मेंटेन करके रखता है, जब हमारी बॉडी के अंदर मेंटेन जो टेम्परेचर करके रखता है वो कौन रखता है? वो करता है हाइपोथैलेमस। ठीक है, हमारी फीलिंग्स हैं, किसी को देखते ही प्यार हो गया, क्या किसी को देखते ही प्यार हो गया, वो काम कौन कर रहा है? हाइपोथैलेमस का। किसी को देखते ही डेड बॉडी है, किसी को देखते ही रोना आ गया, फीलिंग्स है हमारी, रोना धोना प्यार सब, वो क्या हमारी फीलिंग्स है। इमोशंस, हंगरी, भूख प्यास, ये सब क्या है, कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस करता है। और ओल्फैक्टरी लोब्स का क्या काम होता है? ओल्फैक्टरी लोब्स का काम होता है सूंघना, स्मेल को, स्मेल को पहचानना, क्योंकि ओल्फैक्टरी लोब्स यह बिल्कुल हमारे नाक के टच होती हैं। क्या? नाक के पार्ट के ऊपर टच होती हैं ओल्फैक्टरी लोब्स, क्योंकि जब भी हम स्मेल लेंगे तो ओल्फैक्टरी लोब्स उसको सूंघने का काम करेंगी। क्या करेंगी? ब्रेन के अंदर स्मेल को पहचानने का काम करेंगी। और ये ओल्फैक्टरी लोब्स होती है ना, जैसे कि डॉग्स है, डॉग्स, डॉग्स के अंदर ये ओल्फैक्टरी लोब्स ऐसे ब्रेन नोक हमारी नाक के पास होती हैं, तो कुत्तों के अंदर ये ओल्फैक्टरी लोब्स थोड़ी बड़ी होती हैं। क्या होती हैं? थोड़ी बड़ी होती हैं, इसलिए उनको ज़्यादा स्मेल आती है। क्या होती है? उनको ज़्यादा स्मेल आती है ओल्फैक्टरी लोब्स। ये तो था हमारा फोर ब्रेन का पार्ट, फोर ब्रेन को हमने डिस्कस कर लिया। सबसे इंपॉर्टेंट हमने सेरिब्रम को पढ़ा और हाइपोथैलेमस को पढ़ा, लेकिन इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, लेकिन जो मेन मेन काम है ज़्यादातर वो तो सेरिब्रम करता है और एक हाइपोथैलेमस करता है। जो भी हमारी तर्क शक्ति है, हमारी जो वॉलेंट्री एक्शंस हैं, वो कौन करेगा? वो करेगा सेरिब्रम। कौन करेगा? सेरिब्रम करेगा। और जो हमारे इमोशंस होंगी, फीलिंग्स होगी, जैसे कि किसी को किसी से अगर प्यार हो गया तो वो हर्ट नहीं, वो हाइपोथैलेमस द्वारा किया जाता है। क्या? और हार्ट सब कंट्रोल किसके द्वारा होता है? वो सब ब्रेन के द्वारा होता है। इसके बाद भूख प्यास को डिस्कस कर लिया, बॉडी टेम्परेचर हो गया, ठीक है, यह सब हाइपोथैलेमस का काम होता है। ठीक है, इसके बाद, इसके बाद हम पढ़ेंगे, इसके बाद हम पढ़ेंगे मिड ब्रेन को। किसको पढ़ेंगे? मिड ब्रेन को। मिड ब्रेन के अंदर कौन कौन से, सबसे पहले corpora, corpora quadrigemina, quadrigemina and second part is, second part होगा सेरिब्रल, सेरिब्रल पेडिकल, पेडिकल क्या होगा? Cerebral pedicle. इसके बाद अगर हाइंड ब्रेन के अभी हम अब, अ, पार्ट्स लिखें, pons varolii, pons varolii and side में सेरिबेलम, और third one is medulla oblongata. इसके बाद हम पढ़ेंगे पहले, सबसे पहले कॉर्पोरा क्वाड्रीजेमिना। क्वाड्री का मतलब होता है चार। क्या होता है? क्वाड्री का मतलब होता है चार। इसके अंदर चार छोटी छोटी, क्या चार छोटी छोटी लोब्स होती हैं। क्या होती हैं? चार छोटी छोटी बिल्कुल लोब्स होती हैं, और उनका क्या काम होता है? देखने में और सुनने में। क्या? देखने में, देखने में और सुनने में सहायक होती हैं। क्या? सहायक होती हैं। ठीक है, इसके अंदर कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना में चार छोटी छोटी लोब्स होती हैं, बिल्कुल स्फेरिकल टाइप की, और उनका काम क्या होता है? देखने में और सुनने में वो सिर्फ हेल्प करती हैं। क्या कहा मैंने? हेल्प करती हैं। ठीक है, और सेरिब्रल पेडिकल्स का क्या काम होता है? इसका ये फाइबर टाइप की होती हैं। क्या? फाइब्रस टाइप की होती हैं। क्या? फाइब्रस टाइप की होती हैं, और ब्रेन के साथ क्या करती हैं? ब्रेन के साथ कनेक्ट करके रखती हैं। किसको? जो मैसेज एक दूसरे से हम ट्रांसफर करते हैं, जैसे कि सेरिब्रम कोई मैसेज लेके जा रहा है तो वो मैसेज सेरिब्रल पेडिकल्स के थ्रू होते हुए जाएगा। क्या? सेरिब्रल पेडिकल्स के थ्रू होते हुए जाएगा ब्रेन के अंदर। ठीक है, इसलिए यह ब्रेन को कनेक्ट करके रख दी एक दूसरे से। ठीक है, जितना भी जो मैसेज आएगा या जाएगा इसके द्वारा होते हुए जाएगा, सेरिब्रल पेडिकल्स के द्वारा। ये तो था मिड ब्रेन का पार्ट। अब उसके बाद हम पढ़ेंगे पोन्स वेरिलाई। क्या पढ़ेंगे हम? हाइंड ब्रेन को पढ़ेंगे, पश्चिम मस्तिष्क को पढ़ेंगे। किसको मस्त पढ़ेंगे? पश्चिम मस्तिष्क को पढ़ेंगे। यहाँ ही लिख लेता हूँ इसका मैं एक बार, इसको इस साइड लिख लेता हूँ एक बार मैं, उस साइड बार बार नहीं जाने पड़ेगा। हाइंड ब्रेन क्या है? Hind brain, पोन्स वेरिलाई एंड दूसरा is cerebellum and third one is medulla oblongata. ठीक है, पोन्स वेरिलाई का क्या काम होता है? यह है मिड ब्रेन और फोर ब्रेन को आपस में जोड़ के रखती है। क्या? कॉन्टैक्ट करके रखती है, जोड़ के रखती है। इसका तो एक काम होता है यह है। और क्या काम होता है? जो ह्यूमन टॉक्सिक होते हैं, क्या होते हैं? एक मिनट एक मिनट, हाँ, इसका एक तो फंक्शन हो गया मिड ब्रेन एंड फोर ब्रेन को कॉन्टैक्ट यानी जोड़ कर रखती है, जोड़ कर रखती है। इसके बाद ये तो हमने पढ़ लिया फोर ब्रेन और मिड, मिड ब्रेन और फोर ब्रेन को हाइड ब्रेन के साथ पोन्स वेरोलाई कनेक्ट करके रखती है। और ये इसका एक इंपॉर्टेंट जो मेन काम होता है पोन्स वेरोलाई का, यह क्या काम होता है, इसके अंदर एक ह्यूमन टॉक्सिक होता है। ह्यूमन टॉक्सिक का मतलब होता है जैसे कि ह्यूमन टॉक्सिक, एक मिनट चेक कर लेते हैं, ह्यूमन टॉक्स, हाँ ह्यूमन टॉक्सिक सेंटर होता है। क्या होता है? ह्यूमन टॉक्सिक सेंटर होता है। इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है जैसे कि अगर आप अपने आप को सांस रोक के मारना चाहो, क्या सांस रोक कर आप अपने आप को मारना चाहो तो नहीं मार सकते। कैसे? अगर आप अपना ही हाथ, मैंने क्या कहा, अपना हाथ, दूसरे का हाथ नहीं, अगर दूसरे का हाथ रख लिया तो आपको मार ही देगा वो। अपने आप को अगर आप सांस रोक कर मारना चाहो तो आप नहीं मार सकते, क्योंकि एक टाइम पर एकदम से आप अपना हाथ हटा लोगे और आपको सांस लेने के लिए आपका ब्रेन ये है पोन्स वेरोलाई आपको बोलेगा कि आपको सांस की जरूरत है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है। ठीक है, इसलिए आप जो ह्यूमन टॉक्सिक सेंटर्स होते हैं वह आपको सुसाइड नहीं करने देते अपने आप से। आप अपने आप को सांस रोक के नहीं मार सकते। ठीक है, क्या काम होता है ह्यूमन टॉक्सिक सेंटर्स का मतलब क्या होता है? जब आप अपने आप को सुसाइड करना चाहें सांस रोक के तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि आपका हाथ ऑटोमेटिकली आपके नाक से और मुंह से हट जाएगा जब आप रोक के, जितनी देर भी आप सांस रोक सकते हो। सांस रोकने से क्या होगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और ऑक्सीजन की कमी होने से बॉडी या वो मैसेज भेजेगी कि आपको ऑक्सीजन की जरूरत है और आपका हाथ ऑटोमेटिकली आपके मुंह से हट जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम जो कि हमारा इंपॉर्टेंट है, second most important part of the our brain, क्या सेकंड मोस्ट और सेकंड लार्ज पार्ट, सबसे सेरिबेलम, जो सबसे बड़ा पार्ट पढ़ा था हमने, सेरिब्रम पढ़ा था। इसके बाद second largest part, second largest part क्या है ये? सेकंड लार्जेस्ट पार्ट है। और सेरिबेलम का क्या काम होता है? यहां आपको वर्ड के जो लास्ट है बेलम, मैंने वो पढ़ा बेलम, बेलम, इसको आपको ध्यान में रखना है। बेलम का मतलब क्या होता है? बैलेंस को, या ऐसे आप ट्रिक से याद कर सकते हैं थोड़ा। हाँ, बैलेंस ट्रिक्स तो क्या है, इसका मतलब ऐसे है बैलेंस। बैलेंस का मतलब क्या होता है? यह आपकी बॉडी के अंदर बैलेंस बना के रखता है। कैसे? जैसे कि आप वॉक कर रहे हो या रन कर रहे हो तो आप गिर नहीं रहे, लेकिन बिल्कुल आपकी बॉडी का बैलेंस बनवा के आप भाग भी रहे हो और दौड़ भी रहे हो, यानी कि चल रहे हो। लेकिन यह बैलेंस आपका कब बिगड़ता है? कब बिगड़ता है? दारू पीते हो तब, जब आप ड्रिंक करते हो। क्या? जब आप ड्रिंक करते हो, क्या करते हो आप? ड्रिंक करते हो, अल्कोहल का इस्तेमाल करते हो ज्यादा मात्रा में, तो आपका जो सेरिबेलम होता है ना, वो इफेक्ट होता है उससे। क्या होता है? इफेक्ट होता है। जितने भी शराबी हैं वो दारू पीते हैं तो उनके जो पैर हैं वो आगे पीछे रखते हैं, उनका बैलेंस नहीं बन पाता बॉडी के अंदर, बॉडी का। और वो क्यों नहीं बन पाता? क्योंकि उस अल्कोहल अल्कोहल से आपके ब्रेन का कौन सा बॉडी पार्ट यानी कौन सा भाग इफेक्टिव होता है, वो हाइंड ब्रेन का सेरिबेलम पार्ट इफेक्टिव होता है, इफेक्ट होता है। और इसके इफेक्ट होने से एक जो शराबी होता है उसका बैलेंस नहीं बन पाता। और इसके साथ साथ जब वो बोलता है, स्पीक बोलता है, तो उसकी जबान भी शायद रुक रुक के लड़खड़ाते हुए बोलता, वो क्लियरली बोल भी नहीं पाता, क्योंकि जो बॉडी के अंदर बैलेंस बनवाना बनाने का काम होता है वो सेरिबेलम का होता है, और ड्रिंक करने से हमारी बॉडी के अंदर वो बैलेंस मेंटेन नहीं हो पाता। क्या मेंटेन नहीं हो पाता? इसलिए सेरिबेलम का मेन फंक्शन जो आपको याद करना है, क्वेश्चन में अगर पूछ लिया जाए कि बॉडी के अंदर बैलेंस कौन बनाता है और ऑप्शन में यही दे दिया जाए तो सेरिबेलम। और ऑप्शन में क्या देंगे? सेरिब्रम देंगे, सेरिबेलम देंगे, इस तरह से कंफ्यूज करने को कंफ्यूज करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको बेलम से बैलेंस याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हमने पढ़ लिया कि दूसरा लार्जेस्ट पार्ट होता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे मेडुला ओब्लिंगेटा। क्या? मेडुला ओब्लिंगेटा। नॉर्मल सी बात है, मेडुला ओब्लिंगेटा जो यह हमारा ब्रेन था, सबसे लास्ट वाला पार्ट होता है मेडुला ओब्लिंगेटा, और यह है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड को जोड़ के रखता है, ज्वाइंट करके रखता है हमारे ब्रेन के साथ। और मेडुला ओब्लिंगेटा इनवॉलेंट्री ऑक्शन एक्शंस में इन्वॉल्व होता है। क्या? इनवॉलेंट्री सॉरी एक्शंस में इन्वॉल्व होता है। इनवॉलेंट्री का मतलब होता है जो हम चाह कर नहीं कर सकते, जो हम चाह कर नहीं कर सकते। जैसे कि वॉलेंट्री एक्शंस तो मैंने बताया था कि हम जो अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं, और इनवॉलेंट्री जैसे कि आपका।
हार्ट बीट कर रहा है, वो एक इनवॉलेंट्री एक्शन है। और जैसे कि आपको अगर भूख लग रही है, भूख लग गई और आपने खाना नहीं खाया, तो कुछ देर के बाद आपके पेट के अंदर आवाजें आनी स्टार्ट हो जाएंगी। क्या आवाजें आनी स्टार्ट होंगी? तो वो किसके द्वारा होता है? वो मेडुला ओब्लिगेटा के द्वारा होता है। ऐसा तो है नहीं कि आपके पेट से आवाज आने लगी और आपने पेट पे हाथ रख लिया और आवाज बंद होगी, ऐसा नहीं होगा बिल्कुल भी, क्योंकि मेडुला ओब्लिगेटा द्वारा ही इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल किया जाता है। क्योंकि जैसे कि मेडुला ओब्लिगेटा, अगर हम फिटस जिसने अभी तक बच्चे ने जन्म नहीं लिया है, सात हफ्ते के सात वीक के बाद, कितने सात वीक के बाद उस बच्चे के अंदर हार्ट धड़कना स्टार्ट हो जाता है, हार्ट बीट होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, कितने सात वीक के बाद, और वो क्या है, एक इनवॉलेंट्री एक्शन है। ठीक है, इसी तरह आपके अंदर जैसे कि हार्ट हार्ट हो गया, डाइजेशन का काम हो गया और ब्लड सर्कुलेशन का काम हो गया, वो सब इनवॉलेंट्री हैं। आप ऐसे तो है नहीं यहाँ से अगर आपने हाथ पकड़ लिया और आपने ब्लड पूरी बॉडी के ब्लड ब्लड सर्कुलेशन को रोक दिया, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो इनवॉलेंट्री एक्शंस कौन करेगा? मेडुला ओब्लिगेटा। और सेरिबेलम का क्या काम होता है? वो होता है आपकी बॉडी के अंदर बैलेंस बनाना। और ये तो कंप्लीट हो गया, हाइंड ब्रेन हमारा लास्ट पार्ट था। इसके बाद हम स्पाइनल कॉर्ड को पढ़ेंगे। किसको हम स्पाइनल कॉर्ड को पढ़ेंगे? मेरु रज्जु को। और मेरु रज्जु आपके ब्रेन के किस पार्ट से जुड़ी होती है? जो कि हमने अभी पढ़ा है, मेडुला ओब्लिगेटा के साथ जुड़ी होती है और बिल्कुल दिमाग के पीछे होती है। ठीक है, और सेरिबेलम को हम छोटा छोटा दिमाग बोलते हैं। जैसे कि एक मूवी में देखा होगा अपना, नाना पाटेकर ने कहा था कि यहाँ पीछे पीछे नहीं मारना क्योंकि यहाँ छोटा दिमाग होता है और इस पर चोट लगने से आदमी की डेड भी, मृत्यु भी हो जाती है। इसके बाद ब्रेन पढ़ लिया हमने, अब हम स्पाइनल कॉर्ड पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? स्पाइनल कॉर्ड, यानी कि मेरु रज्जु। ठीक है, अभी मैंने बता दिया कि स्पाइनल कॉर्ड मेडुला ओब्लोंगेटा के साथ जुड़ी होती है, रीढ़ की हड्डी में होती है बिल्कुल। और यह इसका एक बार मार्क कर दे दूसरा ये नहीं चल रहा। मेडुला ओब्लोंगेटा के साथ जुड़ी होती है और रीढ़ की हड्डी के अंदर, रीढ़ की हड्डी के अंदर होती है। और स्पाइनल कॉर्ड का क्या काम होता है? रिफ्लेक्स एक्शन का काम होता है। क्या? रिफ्लेक्स एक्शन का काम होता है। रिफ्लेक्स एक्शन का मतलब क्या होता है सर? रिफ्लेक्स एक्शन का काम वो होता है जब आप बिना सोचे समझे बिल्कुल अचानक से एकदम जो काम हो वो किसका काम होगा, वो किसके द्वारा किया जाएगा? वह स्पाइनल कॉर्ड के स्पाइनल कॉर्ड के अंदर द्वारा किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपकी तरफ देख रहा हूं और यह बोर्ड बिल्कुल गर्म है और मैं ऐसे हाथ लगा लूं, तो ऐसे तो है नहीं, पहले मैं मुड़ के देखूंगा और ये गर्म है फिर मैं अपना हाथ हटाऊंगा।
अगर मैं ये गर्म है तो बिल्कुल टच करते ही मैं बिल्कुल अपना अपना हाथ हटा लूंगा। तो ये क्या है, एक रिफ्लेक्स एक्शन है। क्या है, एक रिफ्लेक्स एक्शन है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपको छींक आ गई, छींक आने के बाद आते टाइम आपकी आंखें ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी। क्या ऑटोमेटिकली बंद होती हैं, तो वो क्या है, एक रिफ्लेक्स एक्शन है। इस तरह के एक्शंस को हम रिफ्लेक्स एक्शन बोलते हैं। और वह कौन कंट्रोल करता है, वो स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा होती है। किसके द्वारा, स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा होती हैं। ठीक है, इसके बाद जैसे कि स्पाइनल कॉर्ड के अंदर जो हमने ब्रेन के अंदर पढ़ा था कि तीन लेयर्स होती हैं, वही तीन लेयर्स स्पाइनल कॉर्ड के अंदर भी होती हैं। वो फ्लूइड सी एस एफ वह भी स्पाइनल कॉर्ड के अंदर भी प्रेजेंट होता है। सिर्फ इसका मेन इंपॉर्टेंट जो आपको या, याद करना है कि स्पाइनल कॉर्ड मेडुला ओब्लिंगेटा के साथ जुड़ी होती है और रिफ्लेक्स एक्शन में काम करती है। यह स्पाइनल कॉर्ड को हमें इतना ही पढ़ना है जो हमारे एग्जाम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक बार इसकी हम लेंथ पढ़ लेते हैं, स्पाइनल कॉर्ड की कितनी लेंथ होती है। यह मेल और फीमेल में अलग अलग वेरी करती है। क्या मेल और फीमेल में अलग अलग वेरी करती है। मेल के अंदर यह 45 सेंटीमीटर होती है। कितनी, 45 सेंटीमीटर होती है। और फीमेल के अंदर स्पाइनल कॉर्ड की लंबाई कितनी होती है, यह 42 सेंटीमीटर होती है। कितनी, 42 सेंटीमीटर होती है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे हमारे जो भी इसके बाद की, तो हाँ ये तो हमने मैंने करा ही दिया, छींक आने पर आंख बंद। हाँ, और एक एग्जांपल जैसे कि लाइट है, अगर आप तेज लाइट में जा रहे हो तो आपकी आंख ऑटोमेटिकली बंद होने लग बंद हो जाती है, वह भी एक रिफ्लेक्स एक्शन है। ठीक है, इसके बाद ये हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का टॉपिक कंप्लीट होता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे जो नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट लेके आएंगे हम, वो ग्लैंड्स के ऊपर पढ़ेंगे हम, यानी कि ग्रंथियों के ऊपर, ग्रंथि, हार्मोन्स, हार्मोन्स पढ़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.